आज हिंदुस्तान में उपलब्धियां गिनाई जा रही हैं। भारतीय जनता पार्टी अपने सात साल के शासन और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बतौर प्रधानमंत्री के कार्यकाल को लेकर देश भर में प्रचार कर रही है। इसको लेकर लगातार विपक्षी भी हमलावर हैं। क्या मौजूदा समय में जो हिंदुस्तान के हालात हैं वो सही हैं? जिस तरीके से कोरोना ने कहर बरपाया उसके बाद कई तैयारियां की गई। हालांकि छः सात महीने कोरोना जब हिंदुस्तान में निचले स्तर पर था तो कई वादे किए गए और कई चर्चा की गई कि हमने इस तरीके से हिंदुस्तान में कोरोना को हराया है जैसे कोई बड़ा बड़ा देश भी नहीं कर पाया। लेकिन जैसे ही हिंदुस्तान में कोरोना के दूसरे लहर ने त्राहिमाम मचाया, वादों और व्यवस्था की पोल खुल गई। बहरहाल जिस तरीके की तस्वीर कब्रिस्तान और शमशान से निकल कर आई है, जिस तरीके की तस्वीर एम्बुलेंस की निकली, ऑक्सीजन लापता रहा और मरते रहे इंसान, उसके बाद अगर उपलब्धि कोई सरकार गिनवाती है तो वो बताता है कि मजाक हिंदुस्तान की जनता का बनाया जा रहा है। बात अगर की जाए तो इसी सिलसिले पर जहां सात साल की उपलब्धि भारतीय जनता पार्टी लोगों को गिनवा रही है, वहीं जाप सुप्रीमो pappu yadav ने एक बड़ा हमला भारतीय जनता पार्टी पर किया है। pappu yadav ट्विटर पर लिखते हैं कि जगमगाती शमशान और लगातार जो कब्रिस्तान में खोदाई हो रही है, दिल से कहो कि आप हिंदुस्तानी हैं। और यही उपलब्धि तो है बे जो पप्पू यादव लिखते हैं, कहते हैं कि सात साल के लिए बधाई। तो जहां हिंदुस्तान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बतौर प्रधानमंत्री के सात साल के कार्यकाल को गिनवाया जा रहा है, उन चीजों पर पहल की जा रही है जो योजनाएं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान में चलाया। वहीं अगर विपक्ष की बात की जाए तो सारे योजनाओं को ठप बताते हुए विपक्ष इस सात साल के भाजपा के कार्यकाल को काला दिन बता रहा है, कह रहा है कि कोई काम इस सात साल में नहीं हुआ। याद करा दे आपको कि दो हज़ार चौदह का जब चुनावी रन तैयार हुआ था तो भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते हुए सत्तर साल के कांग्रेस के शासन को याद कराया था। लेकिन इस वक्त जो मौजूदा हालात हिंदुस्तान में हैं, हर कोई कह रहा है कि जो सत्तर साल में हमने नहीं देखा वो सात साल में हुआ। जो बदहाली हिंदुस्तान की सत्तर साल में नहीं हुई वो सात साल में दिखी। ऐसे में अब बड़ा सवाल है कि इस कोरोना काल में अगर काम दिखाया जाए तो वो बेहतर होगा या फिर सात साल के काम को हवा हवाई तरीके से लोगों के बीच पहुंचाने का जो सिलसिला भारतीय जनता पार्टी Bihar समेत पूरे हिंदुस्तान में कर रही है वो बेहतर होगा, ये सोचना पड़ेगा। बहरहाल पप्पू यादव का ये ट्वीट हम आपको एक बार फिर दिखाते हैं, जहां वो कह रहे हैं कि यही तो है सात साल की उपलब्धि भारतीय जनता पार्टी और केंद्र के एनडीए सरकार की, जहां शमशान लगातार जगमगाता रह रहा है, कब्रिस्तान में लगातार खुदाई हो रही है और दिल से लोग कह रहे हैं हम हिंदुस्तानी हैं, तो यही सात साल की उपलब्धि है। पप्पू यादव ने भारतीय जनता पार्टी और ख़ास तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके सात साल बतौर प्रधानमंत्री के कार्यकाल को लेकर बधाई दे दिया है। आप बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ, खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा।